Ladakh trip के लिए मुझे कौन सा रूट लेना चाहिए, लद्दाख ट्रिप के लिए कौन कौन से कपड़े कैरी करने चाहिए, लद्दाख में रहने के लिए कहाँ पे और कौन सी जगह अवेलेबल है, लद्दाख ट्रिप का पूरा खर्चा कितना होगा, लद्दाख ट्रिप के लिए कौन सी बाइक लेके जाना इम्पोर्टेंट है। अगर इनमें से कोई भी सवाल या ये सारे सवाल आपको सता रहे हैं और आपको दो हज़ार इक्कीस में लद्दाख जाना है तो आप एकदम सही जगह पे आए हो। ये video आपको इन सारे सवालों के जवाब एक साथ एक जगह पे दे देगा, सो that आपका लद्दाख ट्रिप का पूरा जो planning प्रोसेस है एकदम आसान हो जाएगा। Let's get started. Hello friends, welcome back and thank you for tuning in once again to our channel. You watching counting kilometers. अभी अभी आपने जो सारे सीन्स देखे ना, जहाँ पे मैं इंट्रो में बात कर रहा था और उसके आगे जो वीडियोस चल रहे थे, वो सारे वीडियोस दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार उन्नीस के हमारे लद्दाख राइड के दौरान कैप्चर किए हुए हैं। दो हज़ार सत्रह जब हमने कश्मीर टू कन्याकुमारी राइड किया था, मतलब खारदुंगला टू कन्याकुमारी, और दो हज़ार उन्नीस जब हमने लद्दाख के सारे कोने एक ही राइड में एक्सप्लोर किए थे। अगर आपको दो हज़ार उन्नीस का हमारा जो रूट प्लान था वो देखना है तो उसके बारे में एक डिटेल्ड video मैंने इससे पहले बनाया हुआ है। You can go and check out that video, the link is over here and also in the description box. twenty-eight days का राइड था, seven thousand five hundred kilometres from Mumbai to Mumbai. It was one of the most extensive rides of Ladakh, जिसमें लद्दाख और उसके आजू बाजू के एरिया का हर एक हिस्सा हमने एक्सप्लोर किया था एक ही राइड में। So if you want that kind of a detailed plan तो आप ये video चेक कर सकते हो। But in this video will be talking about the most commonly followed route plans for Ladakh. सबसे जो कॉमन आइटिनरीज है जो सब लोग फॉलो करते हैं, और पर्टिकुलरली दो हज़ार इक्कीस के लिए कौन सा रूट आपको लेना चाहिए, किस तरह से प्लान करना चाहिए, क्योंकि पिछले एक डेढ़ साल में चाइना ने बहुत सी चीज़ें चेंज की है। एक तो चाइना ने कोविड का गिफ्ट दे दिया है पूरी दुनिया को, उसकी वजह से बहुत सी चीज़ें चेंज हुई है। और दूसरी बात, लद्दाख में जो चाइनीज़ आर्मी ने इन्फिल्ट्रेशन किया है उसकी वजह से भी बहुत से सिक्योरिटी कंसर्न्स रेज हो चुके हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस video में दो हज़ार इक्कीस की लद्दाख ट्रिप के बारे में बात करने वाले हैं। So while we are on the topic, let's talk about the route plans first. There are three major routes to approach Leh. सबसे पहला है श्रीनगर से होते हुए जाने वाला जो जोजिला पास कारगिल होते हुए जाता है। दूसरा रूट है जो मनाली बारालाचा टांगलांगला पास होते हुए जाता है। और तीसरा रूट जो न्यूली ओपन हुआ है वो है झांसकर होते हुए, मतलब दारचा से सिंकुला झांसकर होते हुए लेह। ये जो रूट है, ये रूट जहाँ तक मुझे पता है सिर्फ अगस्त और सितंबर में ही ड्राइवेबल होता है। अगर आप मई, जून या जुलाई में प्लान कर रहे हो तो ये रूट आपको बहुत रिस्की रहेगा, बहुत अनप्रेडिक्टेबल रहेगा। सो प्लान अकॉर्डिंगली अगर आपको इस रूट से करना है तो आपको सितंबर या अगस्त में प्लान करना पड़ेगा। Now talking about the circuit route जो श्रीनगर से Start होके मनाली में एंड होता है, उसके लिए आप श्रीनगर तक या तो फ्लाइट से जा सकते हो या फिर अपनी बाइक से, अपने व्हीकल से, however you plan to do it. Srinagar से Start होके जोजिला, कारगिल, लेह और लेह से वापसी में मूर प्लेन्स, बारालाचा पास होते हुए केलोंग से मनाली, ये है सर्किट रूट। और दूसरा जो रूट है जो सिर्फ लेह मनाली हाईवे, जिनको सिर्फ एडवेंचर वो थ्रिल एक्सपीरियंस करना है लेह मनाली हाईवे का, आप मनाली से Start करके लेह जाके लेह लद्दाख घूम के वापस मनाली आ सकते हो। ये दो रूट्स मेनली लेह लद्दाख के लिए फॉलो किए जाते हैं। जो सर्किट रूट है उसमें तकरीबन आपका चंडीगढ़ से चंडीगढ़ तक तीन हज़ार किलोमीटर का राइड होता है, वेरएज आप मनाली रूट से जाके मनाली रूट से ही अगर वापस आएंगे तो around twenty five hundred kilometres का राइड होता है। अगर हम बात करेंगे लद्दाख के लोकल साइट सीइंग की तो मेनली चार डिफरेंट प्लेसेस में हम उसको डिवाइड कर सकते हैं। एक है लमायरू साइड जो लेह कारगिल हाईवे पे है, मतलब अगर आप श्रीनगर साइड से जाते हो तो ये सारे प्लेसेस आप कवर करते हुए जाओगे, लेकिन अगर आप मनाली साइड से जाते हो तो आपको इस साइट सीइंग के लिए एक दिन एक्स्ट्रा रखना पड़ेगा। इसमें आता है आपका लमायरू मोनास्ट्री, लमायरू मूनलैंड्स, संगम, गुरुद्वारा पत्थर साहिब, मैग्नेटिक हिल्स, ये मेन पॉइंट्स इस रूट पे है। Then the second part is the Nubra valley, जिसमें आप खारदुंगला होते हुए डिस्किट, हंडर और तुर्तुक तक जा सकते हैं। अगर आपके पास परमिट है तो थांग तक जा सकते हैं। Recently in two thousand nineteen C H N base camp भी टूरिस्ट के लिए ओपन किया हुआ है, तो अगर आपके पास टाइम है और अगर आप परमिट निकालते हो तो C H N base camp तक भी आप जा सकते हो। सो, ये है second route. Third part of Ladakh is Pangong. Pangong जाने के लिए आप दो रूट्स फॉलो कर सकते हो। अगर आपको लेह से जाना है तो चांगला पास होते हुए जा सकते हो। अगर आपको डायरेक्टली नुब्रा वैली से पैंगोंग जाना है तो आप श्योक वैली होते हुए जा सकते हो। पैंगोंग लेक तक पहुंचने के बाद वहाँ से या तो आप चौथे पार्ट के लिए डायरेक्टली निकल सकते हो या फिर वापस लेह आ सकते हो। I would recommend two thousand twenty one के लिए आप अपने प्लान में रखो कि आपको वापस लेह आना है, क्योंकि पैंगोंग से डायरेक्टली जो हानले की तरफ जाने वाला रूट है जो चुशुल होते हुए जाता है, उस रूट पे चाइनीज़ एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होती है। पिछले छः महीने से वो पार्ट सिविलियंस के लिए कॉर्डन ऑफ किया हुआ था। अभी रिसेंटली वो ओपन हुआ है, but you can never say, कभी भी कुछ भी हो सकता है। And in either ways if you are going to explore this fourth part, तो हानले से वापसी में आप सोमोरीरी लेक भी कर सकते हो। अगर आपको मनाली साइड वापस आना है तो सोमोरीरी से डायरेक्टली आप मूर प्लेन्स में भी वापस आ सकते हो, मतलब आपको वापस ले जाना नहीं पड़ेगा। This is in short about the route plans and what all you can explore in Ladakh. अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स और सारे मैप्स वगैरह चाहिए तो जैसा मैंने कहा आप हमारा डिटेल्ड video देख सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Now coming to the next point which is what to carry for Ladakh. मैंने बहुत से ऐसे लोग देखे हैं जो लद्दाख जाने के लिए या फॉर that matter किसी भी लॉन्ग ट्रिप के लिए इतना सामान लेके जाते हैं कि बाद में वो खुद पछताते हैं कि यार मैंने इतना बड़ा बैग क्यों लाया, उसमें से आधे से ज़्यादा सामान को तो मैंने हाथ भी नहीं लगाया था। So it is very important to carry only those things which are really required for you. For this I would really recommend you to visit this link. यहाँ पे एक आर्टिकल है जो मैंने रिसेंटली लिखा हुआ है about Things to carry for a Ladakh ride, हमारी वेबसाइट पे ये आर्टिकल है जिसमें पूरी लिस्ट आपको डाउनलोड के लिए मिल जाएगी। You can simply follow that list and your life is sorted for the things to carry to Ladakh ride. And talking about how to carry these things for Ladakh ride, उसके लिए भी हमने एक video बहुत पहले बनाया हुआ है। The link is right here. ये video अगर आप देखोगे तो आपको स्पेशली एक बाइक राइड के लिए, मोटरसाइकिल पे अगर आपको leh Ladakh एक्सप्लोर करना है या फॉर that matter कोई भी लॉन्ग डिस्टेंस राइड अगर आपको मोटरसाइकिल पे करनी है, तो आपको सारा सामान कैसे, कौन से लगेज ऑप्शंस अवेलेबल है, कैसे आप सारा सामान कैरी कर सकते हो, ये आपको एकदम परफेक्ट और वेल ऑर्गेनाइज्ड ट्रिप करने के लिए सारी इन्फॉर्मेशन इस video में आपको मिलेगी। Now the next and most important part is how to prepare yourself for a Ladakh ride, especially in two thousand twenty one. पूरी दुनिया में कोविड अभी तक पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ है। So there is always a risk factor no matter how much the restrictions have been lifted. So सबसे पहली बात, आपको लद्दाख राइड से एटलीस्ट पंद्रह दिन पहले से खुद को मॉनिटर करना पड़ेगा, आप में कोई सिम्टम्स तो नहीं है कोविड के। जब आप हाई अल्टीट्यूड पे जाओगे तो वहाँ पे वैसे भी ऑक्सीजन कम होता है और कोविड जो है आपके लंग्स को ही अफेक्ट करता है। कीप that in mind. आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो सबसे अच्छी कंडीशन में होना चाहिए जब भी आप लद्दाख जाते हो, irrespective of the year, and specially in two thousand twenty one you have to make sure you are in the best shape to do that. अभी जो सिचुएशन है उसके हिसाब से तो मोस्ट प्रोबेबली लद्दाख में एंटर करने के लिए आपको या तो नेगेटिव टेस्ट रिपोर्ट या फिर वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट आपको कैरी करना पड़ेगा। I am assuming that कि ये रिस्ट्रिक्शन आएगा इस साल और यहाँ से आगे, क्योंकि लद्दाख के लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को ये भी इंश्योर करना होगा कि आने वाले टूरिस्ट की वजह से वहाँ के लोकल्स को इन्फेक्शन ना हो, वहाँ पे कोविड ज़्यादा ना फैले। तो इस बात का वो लोग तो ख्याल रखेंगे, लेकिन अपने को भी उस बात का ख्याल रखना पड़ेगा। Talking about the medications and first aid kit to carry, वो भी पूरा लिस्ट जो मेडिसिन आपको कैरी करनी चाहिए, कौन से मेडिसिन आपको लेने पड़ेंगे, ये सारी चीज़ें उस आर्टिकल में है जिसमें आपका चेकलिस्ट बना हुआ है things to carry for Ladakh ride का, और वो कैसे कैरी करने हैं, कौन से बैग में रखने हैं, किस तरह से रखने हैं, वो सारी चीज़ें उस video में है जिसका लिंक यहाँ पे है and even in description box. So ये दो वीडियोस और आर्टिकल अगर आप फॉलो करोगे तो आपको ऑलमोस्ट पूरा आइडिया आ जाएगा कि आपको लद्दाख कैसे प्लान करना है, उसके लिए कौन सा सामान लेके जाना है और वो सामान कैसे कैरी करना है। Talking about the road conditions in Ladakh, Ladakh के रोड कंडीशंस जो पहले होते थे उससे बहुत ज़्यादा अभी सुधर चुके हैं। Specially if you are going in August और सितंबर, उस टाइम पे लद्दाख के रोड कंडीशंस बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं, क्योंकि अप्रैल मई में जब सारे रोड्स ओपन होते हैं उसके बाद B R O starts repairing all the roads, और by the time of August and September सारे रोड्स एकदम मस्का कंडीशन में होते हैं। तो अगर आपको लद्दाख का थ्रिल एक्सपीरियंस करना है, ऑफ रोड एक्सपीरियंस करना है, एडवेंचर एक्सपीरियंस करना है, प्लान it in मई और जून और जुलाई। और अगर आपको स्मूथ ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस चाहिए तो प्लान it in अगस्त और September. Talking about the stay options, अभी लद्दाख में बहुत से होटल्स, बहुत से होम स्टेज हर जगह पे अवेलेबल है। नुब्रा वैली में, हुंदर में, तुरतुक में भी होम स्टेज है। हुंदर में बहुत से कैंप साइट्स और रिसोर्ट्स ओपन हो चुके हैं।
Pangong में अभी गवर्नमेंट के रेगुलेशन के हिसाब से सारे कैंप साइट्स फिर से एस्टेब्लिश हो चुके हैं। हानले में बहुत सारे होम स्टेज अवेलेबल है, सोमोरीरी में, कारजोक में भी बहुत से होम स्टेज अवेलेबल है और लेह सिटी में तो आपको बेसिक होम स्टेज से लेके three star five star hotel तक सब कुछ मिल जाएगा। So there is no issue about stay options in entire Ladakh area. सिर्फ आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर आप लेट सीजन में जा रहे हो, मतलब सितंबर एंड की तरफ, तो आपको on the way specially Leh Manali highway पे स्टे ऑप्शंस कम मिलेंगे, क्योंकि पांग और सरचू में जो भी कैंप साइट्स है वो by the end of September वो लोग पूरा वाइंड अप करना शुरू कर देते हैं। Again in Keylong there are a lot of options available for stay और अभी तो रोहतांग पास आपको करना नहीं पड़ेगा if you don't want to. अगर आपको विजिट करना है तो of course you can, but Atal tunnel चालू हो चुका है तो आपको रोहतांग पास में जो ख़राब रास्ता और ट्रैफिक का कंजेशन होता है वो सब आपको अभी नहीं लगने वाला है। So that's a good thing for people visiting in two thousand twenty one. Now the most important part of this discussion, the budget. आपको लद्दाख राइड के लिए कितना बजट प्लान करना होगा और आपको कौन सी व्हीकल, कौन सा बाइक लेके जाना चाहिए। सो, पहले हम बात करेंगे बाइक के बारे में और उसके बारे में मैं एक ही कहूँगा कि बाइक आप कौन सी भी लेके जा सकते हो। Even a hundred C C bike और अ स्कूटर और a gearless bike can go to all the extremes of Ladakh. वो आप पे डिपेंड करता है, बाइक चलाने वाले पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से उसे डिफिकल्ट सिचुएशंस में हैंडल करते हो। There is no restriction like that कि आप ये बाइक लेके नहीं जा सकते या वो बाइक लेके जा सकते हो। और दूसरी बात, फ्यूल कॉस्ट जो है आपका वो टोटली डिपेंड करेगा आपकी बाइक के ऊपर, आप कौन सी बाइक लेके जा रहे हो और उसके हिसाब से आपको उतना फ्यूल लगने वाला है। So one thing that I can say is आपको यहाँ पे नॉर्मल कंडीशंस में जितना माइलेज मिलता है उससे आप टेन या फिफ्टीन परसेंट कम कंसिडर करो, क्योंकि माउंटेन्स में पेट्रोल ज़्यादा कंज्यूम होता है। उस हिसाब से आप अपने लिए फ्यूल कॉस्ट का बजटिंग कर सकते हो। उसके अलावा जो मैंने अपने तीन लद्दाख ट्रिप्स में एक्सपीरियंस किया है उस बेसिस पे मैं आपको बता सकता हूँ कि पर हेड पर डे एक हज़ार से बारह सौ रुपये का आपको एक्सपेंस आएगा फॉर एकोमोडेशन एंड फूड, मतलब आपका पेट्रोल का खर्चा। और उसके अलावा अगर आपका पंद्रह दिन का राइड है तो एक आदमी के लिए पंद्रह हज़ार, पंद्रह से अठारह हज़ार इतना खर्चा आपको आएगा अगर आप नॉर्मल होम स्टेज या बेसिक कैंप साइट्स वगैरह में स्टे करते हो। अगर आप थ्री स्टार वगैरह में जाते हो तो आपका खर्चा ज़्यादा होगा, अगर आप डॉर्मेट्रीज में या शेयर्ड अकोमोडेशन में जाते हो तो आपका खर्चा इससे कम होगा। But for budgeting you can keep it as a ballpark image कि थाउजेंड से twelve hundred rupees per day per head और उसके अलावा आपका पेट्रोल का खर्चा, इतना खर्चा आपको लद्दाख राइड के लिए आएगा। And talking about the number of days required, it totally depends on you. लेकिन अगर आपको नुब्रा वैली, पैंगोंग और सोमोरीरी ये सारी चीज़ें कवर करनी है, ये सारे प्लेसेस अगर आपको विजिट करने हैं तो आपको चंडीगढ़ से चंडीगढ़ तक सर्किट रूट के लिए आठ से दस दिन का टाइम लगेगा। अगर आप मनाली से जाके मनाली से ही वापस आते हो तो सात से आठ दिन में आप ये रूट कर सकते हो। Most of the organised trips don't go to Tsomoriri. Tsomoriri और हानले बहुत सी ट्रिप्स में नहीं होता है, सिर्फ नुब्रा वैली और पैंगोंग ये दो ही प्लेसेस होते हैं। तो अगर आपको उतना ही कवर करना है तो आप चंडीगढ़ से चंडीगढ़ सात दिन में भी कर सकते हो। So the number of days totally depends on what you plan to visit. जैसा मैंने बताया था कि हमने जो टू थाउजेंड नाइनटीन में राइड किया था, हमने मुंबई से मुंबई अट्ठाईस डेज का राइड किया था and that entire experience is Fortunately recorded on counting kilometers. Ladakh two thousand nineteen का एक पूरा playlist है, the link is right here. अगर आपको फ्री टाइम है और अगर आपको लद्दाख में कौन से कौन से प्लेसेस कितने ब्यूटीफुल है इसका एक आइडिया लेना है ना, तो I would say कि इसमें जाके ये पूरा playlist देखो, आपको बहुत मज़ा आएगा। And I am very sure कि आपका लद्दाख ट्रिप के बारे में जो एक्साइटमेंट है ना वो टेन टाइम्स तो एटलीस्ट बढ़ ही जाएगा ये लिस्ट देखने के बाद। So let's keep this video short and sweet and simple. आपको इस video से मैंने ज़्यादा से ज़्यादा ये इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है कि टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में अगर आपको लद्दाख राइड करना है तो उसके लिए आपको किस तरह से प्लान करना है। बाकी जो इन जनरल लद्दाख ट्रिप के लिए planning होता है वो सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी हमारे चैनल पे है। I have just tried to bring it all together in one place. आप डिस्क्रिप्शन में जाके वो सारे लिंक्स देख सकते हो। I am pretty sure कि वो सब देखने के बाद आपको बहुत अच्छे से इस बात का आइडिया आ जाएगा कि आपको लद्दाख ट्रिप प्लान करने के लिए क्या क्या करना है और कैसे करना है। Before we close this video I want to ask you people, आपको ये वन टू वन इंटरेक्शन कैसा लग रहा है? Because अभी फिर से लॉकडाउन चालू हो चुका है महाराष्ट्र में। अभी तो पंद्रह दिन के लिए है, लेकिन we don't know how much it will be extended. So जब तक लॉकडाउन खत्म नहीं होता ये ऐसे ही one to one interaction videos हमें बनाने पड़ेंगे, because बाहर कहीं जा नहीं सकते, नए प्लेसेस आपको दिखा नहीं सकते। So please tell me in the comments below कि आपको ये वन टू वन इंटरेक्शन, ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस कैसे लग रहे हैं and what all you want us to include in those videos. Having said that, इस video को यहीं पे खत्म करते हैं। फिर मिलेंगे अगले video में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, किसी नई कहानी के साथ। तब तक के लिए stay tuned, stay connected and stay happy. Keep counting kilometers.